आवश्यक सूचना यूट्यूब चैनल RICHI के वीडियो पर दवाइयों की सामान्य जानकारी के लिए वीडियो अपलोड किए जाते हैं। किसी भी वीडियो में खुद से दवा लेने सेल्फ मेडिकेशन के लिए सलाह नहीं दी जाती है। किसी भी प्रकार की दवा खाने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। यदि कोई भी व्यक्ति वीडियो देखकर खुद से दवा लेता है तो वह स्वयं किसी भी प्रकार के नुकसान के लिए जिम्मेदार होगा। धन्यवाद।
Hello guys, welcome back to RICHI के VIDEOS। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Antidiabetic Medicines के बारे में और साथ ही जानेंगे उनके Combination को, उनकी वर्किंग को और उनके पॉपुलर ब्रांडेड मेडिसिन को। गाइस ये है Antidiabetic Medicines का पार्ट 3। इसके पहले भी मैं चैनल पर दो पार्ट अपलोड कर चुका हूं। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। और गाइस अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आज का हमारा फर्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है मेटफॉर्मिन प्लस वोग्लिबोस का Combination. तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। तो गाइस मेटफॉर्मिन प्लस वोग्लिबोस दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। मेटफॉर्मिन बॉडी में शुगर के प्रोडक्शन और एब्जॉर्प्शन को कम करता है और मौजूदा इंसुलिन के बेहतर यूज़ करने के लिए अलाउ करता है। वोग्लिबोस इंटेस्टाइन के एंजाइम्स को रोकता है जो कॉम्प्लेक्स शुगर को ग्लूकोज जैसे सिंपल शुगर में तोड़ने का कारण बनता है। ये भोजन के बाद ब्लड ग्लूकोज को बहुत अधिक बढ़ने से भी रोकता है। गाइस बाजार में वोलिबो एम और वोलिक्स एम के नाम से मिलता है। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है voglibose plus metformin plus gliclazide का Combination. और गाइस इसकी वर्किंग है voglibose plus metformin plus gliclazide तीन Antidiabetic Medicine का एक Combination है। जब सिंगल या डुअल थेरेपी इफेक्टिव नहीं होती है तो ये ब्लड शुगर पर बेहतर कंट्रोल प्रोवाइड करने के लिए डिफरेंट मैकेनिज्म द्वारा काम करते हैं। वोग्लिबोस एक अल्फा ग्लूकोजिडेज इनहिबिटर है जो कॉम्प्लेक्स शुगर को ग्लूकोज जैसी सिंपल शुगर में टूटने से रोकता है। ये भोजन के बाद ब्लड शुगर को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है। मेटफॉर्मिन एक बिगुनॉइड है जो लिवर में ग्लूकोज प्रोडक्शन को कम करता है, इंटेस्टाइन से ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रति बॉडी की सेंसिटिविटी को बढ़ाता है। ग्लाइक्लाजाइड एक सल्फोनिल यूरिया है जो ब्लड शुगर को कम करने के लिए पैनक्रियाज द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाकर काम करता है। गाइस बाजार में ये साइब्लेक्स एमवी और ग्लाइजिड एमवी के नाम से मिलते हैं। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है रेपाग्लाइनाइड प्लस वोग्लिबोस का Combination. और गाइस इसकी वर्किंग है रिपेग्लाइनाइड प्लस वोग्लिबोस दो Antidiabetic Medicines का एक Combination है। रिपेग्लाइनाइड एक मेग्लिटिनाइड एनालॉग है जो पैनक्रियाज द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाता है। वोग्लिबोस एक अल्फा ग्लूकोजिडेज इनहिबिटर है जो इंटेस्टाइन के एंजाइम्स को रोकता है, जो कॉम्प्लेक्स शुगर को ग्लूकोज जैसे सिंपल शुगर में तोड़ने का कारण बनता है। साथ में ये भोजन के बाद ब्लड शुगर को बहुत अधिक बढ़ने से रोकते हैं। गाइस बाजार में ये वोगली रैपिड और वॉलिक्स आर के नाम से मिलते हैं। गाइस इसके आगे अब हमारी नेक्स्ट Antidiabetic Medicine है जो कि है विल्डाग्लिप्टिन। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को।
विल्डाग्लिप्टिन एक Antidiabetic Medicine है। ये पेनक्रियास से इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाकर और ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाने वाले हार्मोन को कम करके काम करता है। इससे फास्टिंग और भोजन के बाद शुगर का लेवल भी कम हो जाता है। गाइस बाजार में ये जालरा और गैल्वस के नाम से मिलते हैं। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस विल्डाग्लिप्टिन का Combination. तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस विल्डाग्लिप्टिन दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट यूरिन के थ्रू आपके शरीर से एक्स्ट्रा शुगर को बाहर निकालने का काम करता है। विल्डाग्लिप्टिन पेनक्रियास से इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाकर और ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाने वाले हार्मोन को कम करके काम करता है। इससे फास्टिंग और भोजन के बाद शुगर का लेवल कम हो जाता है। गाइस बाजार में ये रेमोजेन वी और टॉर्ग्लिप आर के नाम से मिलते हैं। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस विल्डाग्लिप्टिन प्लस मेटफॉर्मिन का Combination. तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस विल्डाग्लिप्टिन प्लस मेटफॉर्मिन तीन Antidiabetic Medicine का एक Combination है। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट यूरिन के माध्यम से एक्स्ट्रा शुगर को खत्म करके ब्लड शुगर के लेवल को कम करता है और इस प्रकार डायबिटीज़ के पेशेंट में ग्लाइसेमिक कंट्रोल में मदद करता है। विल्डाग्लिप्टिन इंसुलिन के लेवल को बढ़ाकर और ग्लूकागन के स्तर को कम करके लीवर द्वारा प्रोड्यूस ग्लूकोज की मात्रा को कम करता है। मेटफॉर्मिन भोजन से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन की सीमित करता है और लीवर द्वारा ग्लूकोज के प्रोडक्शन को कम करता है। मेटफॉर्मिन इंसुलिन के प्रति शरीर के रिस्पॉन्स को भी बढ़ाता है। गाइस बाजार में ये रेमोजेन एमवी और रेमो एमवी के नाम से मिलते हैं। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है डेपाग्लिफ्लोजिन प्लस विल्डाग्लिप्टिन का Combination. और गाइस इसकी वर्किंग है डेपाग्लिफ्लोजिन प्लस विल्डाग्लिप्टिन दो एंटीडायबिटिक दवाओं का Combination है। डेपाग्लिफ्लोजिन यूरिन ग्लूकोज एक्सक्रीशन को बढ़ाता है और ब्लड ग्लूकोज के लेवल को कम करता है। विल्डाग्लिप्टिन इंसुलिन के लेवल को बढ़ाकर और ग्लूकागन के लेवल को कम करके लीवर द्वारा प्रोड्यूस ग्लूकोज की मात्रा को कम करता है। इस बाजार में जुकानॉर्म डी फाइव के नाम से मिलता है। इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि dapagliflozin plus metformin plus vildagliptin का Combination. और गाइस इसकी जो वर्किंग है उसे देखते हैं। डेपाग्लिफ्लोजिन, मेटफॉर्मिन, विल्डाग्लिप्टिन तीनों Antidiabetic Medicine का एक Combination है। डेपाग्लिफ्लोजिन यूरिन ग्लूकोज एक्सक्रीशन को बढ़ाता है और ब्लड ग्लूकोज के लेवल को कम करता है। विल्डाग्लिप्टिन शरीर में उन सब्सटेंस जैसे इंक्रीटिन को बढ़ाकर ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है जो पेनक्रियास को अधिक इंसुलिन जारी करते हैं। ब्लड में बहुत अधिक शुगर होने पर यह लीवर को ग्लूकोज का प्रोडक्शन बंद करने का भी सिग्नल देते हैं।
मेटफॉर्मिन भोजन से एब्जॉर्ब्ड ग्लूकोज की मात्रा और लीवर द्वारा बनाए गए ग्लूकोज की मात्रा को कम कर देता है। ये इंसुलिन के प्रति बॉडी के रिस्पॉन्स को भी बढ़ाता है। गाइस बाजार में जोमेलिस डीएम और डापारिल वीएम के नाम से अवेलेबल रहता है। गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Medicine है जो कि है रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट। और गाइस इसकी वर्किंग को देखते हैं। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट एक Antidiabetic Medicine है और ये यूरिन के थ्रू शरीर से एक्स्ट्रा शुगर को निकालने में मदद करते हैं। गाइस बाजार में ये जुकेटॉर और रेनिवा के नाम से अवेलेबल रहता है। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि है रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस मेटफॉर्मिन का Combination. तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट प्लस मेटफॉर्मिन दो Antidiabetic Medicines का एक Combination है। रेमोग्लिफ्लोजिन एटाबोनेट एक antidiabetic medicine sodium glucose dependent renal transporter two है। यह यूरिन के थ्रू शरीर से एक्स्ट्रा शुगर को बाहर निकालने का काम करता है। मेटफॉर्मिन एक अन्य Antidiabetic Medicine बिगोनॉइड है। ये लीवर में ग्लूकोज उत्पादन को कम करके, इंटेस्टाइन से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन में देरी करके और इंसुलिन के प्रति शरीर की सेंसिटिविटी को बढ़ाकर काम करता है। इस तरह ये शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में और डायबिटीज़ के इलाज के लिए काम करता है। गाइस बाजार में जुकेटॉर एम और रेनिवा एम के नाम से मिलता है। गाइस इसके आगे अब हमारी नेक्स्ट Antidiabetic Medicine है जो कि है डेपाग्लिफ्लोजिन। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। डेपाग्लिफ्लोजिन एक Antidiabetic Medicine है। ये यूरिन के थ्रू बॉडी से एक्स्ट्रा शुगर को बाहर निकालने का काम करता है। बाजार में ये ऑक्सरा और फॉक्सिगा के नाम से मिलता है। गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि डेपाग्लिफ्लोजिन प्लस मेटफॉर्मिन का Combination. तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। डेपाग्लिफ्लोजिन प्लस मेटफॉर्मिन दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। डेपाग्लिफ्लोजिन यूरिन के थ्रू आपके शरीर से एक्स्ट्रा ग्लूकोज को निकालकर काम करता है। मेटफॉर्मिन लीवर में शुगर प्रोडक्शन को कम करके, इंटेस्टाइन से ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन में देरी करके और इंसुलिन के प्रति शरीर की सेंसिटिविटी को बढ़ाकर काम करता है। साथ में वे ब्लड शुगर पर बेहतर कंट्रोल प्रदान करते हैं। गाइस बाजार में ये जिगडुओ के नाम से मिलता है। गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Combination है जो कि सेक्साग्लिप्टिन प्लस डेपाग्लिफ्लोजिन का Combination. इसके जो वर्किंग है उसे देखते हैं। सेक्साग्लिप्टिन प्लस डेपाग्लिफ्लोजिन दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। सेक्साग्लिप्टिन एक डाइपेप्टिडाइल पेप्टाइडेज फोर इनहिबिटर है जो पेनक्रियास से इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाकर और ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाने वाले हार्मोन को कम करके काम करता है। इससे फास्टिंग और भोजन के बाद दोनों में शुगर का लेवल कम भी हो जाता है। डेपाग्लिफ्लोजिन यूरिन के थ्रू आपके शरीर से एक्स्ट्रा ग्लूकोज को निकालकर काम करता है। गाइस बाजार में ये क्यूटर्न के नाम से मिलता है। इसके आगे अब हमारे नेक्स्ट Antidiabetic Medicine है जो कि है रेपाग्लाइनाइड। और चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को।
रेपिग्लाइनाइड एक Antidiabetic Medicine है। ये पेनक्रियास द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाता है, जो भोजन के बाद ब्लड ग्लूकोज को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है। बाजार में ये यूरेपा और नोवानॉर्म के नाम से मिलता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसके आगे अब हमारे नेक्स्ट Antidiabetic Combination को, जो कि है रेपाग्लाइनाइड प्लस मेटफॉर्मिन का Combination. और चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी वर्किंग को। रेपाग्लाइनाइड प्लस मेटफॉर्मिन दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। रेपाग्लाइनाइड एक मेग्लिटिनाइड एनालॉग है जो पेनक्रियास द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाता है। ये भोजन के बाद ब्लड शुगर को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है। मेटफॉर्मिन एक बिगुनाइड है जो आपके शरीर में शुगर के प्रोडक्शन और एब्जॉर्प्शन को कम करता है और मौजूदा इंसुलिन के बेहतर उपयोग की अनुमति देता है। साथ में वे ब्लड शुगर पर बेहतर नियंत्रण प्रदान करते हैं। गाइस बाजार में ये यूरेपा एमएफ के नाम से मिलता है। तो गाइस इसके आगे अब हमारा नेक्स्ट Antidiabetic Medicine है जो कि है सेक्साग्लिप्टिन। और गाइस इसकी वर्किंग को देखते हैं। सेक्साग्लिप्टिन एक Antidiabetic Medicine है। ये पेनक्रियास से इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाकर और ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाने वाले हार्मोन को कम करके काम करता है। इससे फास्टिंग और भोजन के बाद शुगर का लेवल कम हो जाता है। गाइस बाजार में ये ऑनग्लाइजा नाम से मिलता है। तो गाइस आज का हमारा लास्ट Antidiabetic Combination है जो कि है सेक्साग्लिप्टिन प्लस मेटफॉर्मिन का Combination. और गाइस इसकी वर्किंग है सेक्साग्लिप्टिन प्लस मेटफॉर्मिन दो Antidiabetic Medicine का एक Combination है। सेक्साग्लिप्टिन एक डाइपेप्टिडाइल पेप्टाइडेज फोर इनहिबिटर है जो पेनक्रियास से इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाकर और ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाने वाले हार्मोन को कम करके काम करता है। इससे फास्टिंग और भोजन के बाद दोनों में शुगर का लेवल कम हो जाता है। मेटफॉर्मिन एक Antidiabetic Medicine है और बिगुनाइड ग्रुप से बिलोंग करती है। ये लीवर में ग्लूकोज प्रोडक्शन को कम करके इंटेस्टाइन से ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन में देरी करके और इंसुलिन के प्रति शरीर की सेंसिटिविटी को बढ़ाकर काम करता है। गाइस बाजार में ये कॉम्बिग्लाइज एक्सआर के नाम से मिलता है। तो गाइस इस वीडियो में हमने बात की 17 Antidiabetic Medicines के बारे में और साथ ही जाने उनके Combination, वर्किंग और उनकी पॉपुलर ब्रांडेड Medicine को। तो गाइस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ ऐसी फार्मेसी रिलेटेड VIDEOS के साथ, तब तक के लिए भारत माता की जय।